ओके, तो आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं चैप्टर नंबर वन, ये है लेक्चर नंबर टू, ठीक है। लास्ट लेक्चर में अपन ने देखा था न्यूट्रिशन और उससे रिलेटेड डिजीज़। आज हम देखने वाले हैं वाटर के बारे में, वाटर की इंपॉर्टेंस, वाटर में क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए और पोल्यूटेड वाटर है तो उसके क्या क्या हार्मफुल इफेक्ट होंगे, ठीक है। फिर अपन देखने वाले हैं ओबेसिटी, मोटापा, फिर अपन देखने वाले हैं ब्लड प्रेशर। ये आज के तीन टॉपिक है। तो आज का टॉपिक उसके लिए बहुत अच्छा है जो कि पतला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। हेडिंग देखो, property of drinking water and harmful effect of polluted water, ठीक है। तो हम ड्रिंकिंग वाटर जो हम पानी पीते हैं उसकी प्रॉपर्टी देखेंगे और हार्मफुल इफेक्ट देखेंगे अगर पानी जो है गंदा है तो। तो देखो सबको पता है, कॉमन सी बातें हैं कि मैक्सिमम यूजेबल वाटर कहाँ से आता है, रिवर से, लेक से, अंडरग्राउंड वाटर रिसोर्स से। हम उनको यूज़ भी करते हैं, गंदा भी करते हैं। पानी को गंदा नहीं करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखो water use for drinking, washing, bathing, cooking food, सब नहाते हो, खाना वाना बनाते हो, ठीक है, तो उसके लिए ज़रूरी है, पीने के लिए ज़रूरी है, एग्रीकल्चर में ज़रूरी है, इंडस्ट्री में ज़रूरी है, ठीक है, कई तरह के घरेलू यूज़ में ज़रूरी है, डोमेस्टिक यूज़ में, ठीक है। Water is only such material which available in three state, जो सॉलिड स्टेट में भी मिलता है बर्फ़, जो गैस में भी मिलता है वो जो वेपर बनती है, और जो लिक्विड, ये तो सबको पता है वाटर लिक्विड, ठीक है। तो water is only such material which available in three state. अब देखो वाटर में प्रेजेंट होता है, ये प्लस का मतलब है प्रेजेंट, मैनी माइक्रोब्स प्रेजेंट होते हैं जो कि यूजफुल भी होते हैं और हार्मफुल भी होते हैं। कुछ माइक्रोब्स अपनी बॉडी के लिए यूजफुल भी होते हैं और कुछ माइक्रोब्स अपनी बॉडी के लिए हार्मफुल भी होते हैं। तो अभी अपन देखेंगे हार्मफुल कौन कौन से हैं। उससे पहले अपन देख रहे हैं क्वालिटीज़ इन वाटर, जो हम पानी पी रहे हैं उसमें क्या क्या क्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है। Water should not contain particle, फालतू के पार्टिकल नहीं होने चाहिए, हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होने चाहिए, पीएच जो उसका मेंटेन होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए, ठीक है। Proper amount of oxygen should be present in it, proper amount की ऑक्सीजन उसमें प्रेजेंट होनी चाहिए वाटर में। कैसे, एच टू ओ है तो proper amount of oxygen present होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लिखा है all metabolize reaction are perform due to water, जितने भी मेटाबोलाइज रिएक्शन होती है बॉडी में वो सारी वाटर की प्रेजेंस में ही परफॉर्म होती है, ठीक है। So doctor advice to drink eight glass water in a day, कम से कम आठ ग्लास आपको पानी पीना चाहिए एक दिन में, ठीक है। डॉक्टर भी एडवाइस करते हैं। साथ ही साथ अगर आप फिजिकल लेबर हो, मतलब फिजिकली आप वर्क कर रहे हो, ठीक है, तो आपको ज़्यादा पानी पीना चाहिए। एट टू टेन ग्लास अगर आप पानी पीते हो एक दिन में तो पॉइजनस वेस्ट जो है एक्सक्रीट आउट हो जाता है, यूरिन के साथ जो है एक्सक्रीट आउट हो जाता है पॉइजनस वेस्ट, ठीक है। तो ज़्यादा पानी पीने से पॉइजनस वेस्ट जो है यूरिन के साथ एक्सक्रीट आउट हो जाता है। साथ ही साथ ये बॉडी को जो फ्री फ्रॉम डिजीज़ रखता है, मतलब किसी भी तरह की बीमारी जल्दी नहीं हो सकती आपको अगर आप पानी ज़्यादा पीते हो तो, और थकान भी कम आएगी, ठीक है। आगे देखते हैं पानी के और क्या क्या फ़ायदे हैं। यहाँ पे देखो water maintain optimum temperature in the body, optimum temperature को भी मेंटेन करके रखता है आपकी बॉडी के। कौन? पानी। पानी आपकी बॉडी की इम्यूनिटी भी बढ़ाता है और बीमार होने के चांसेस को भी कम करता है। साथ ही साथ अनवांटेड फैट स्टोर नहीं होने देता, ठीक है। तो मोटे लोग पानी पीना जरूरी है क्योंकि अनवांटेड फैट ये स्टोर ही नहीं होने देता पानी।
Less possibility of allergy, allergy की पॉसिबिलिटी जो होती है वो भी कम हो जाती है, आपको एलर्जी बहुत कम होगी। साथ ही साथ अगर आप पानी ज़्यादा पियोगे तो it prevent from lung infection, asthma, ठीक है, और इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम, इनसे भी आप सब दूर रहोगे। साथ ही साथ ऐसा कहा जाता है कि पानी ज़्यादा पीने से ना तो आपको कोल्ड होगा ना आपको फीवर आएगा, ठीक है। Prevent stone formation in our body, हमारी बॉडी में क्या होता है, स्टोन फॉर्मेशन हो जाते हैं, ठीक है, तो वो भी नहीं होंगे। तो पानी की इंपॉर्टेंस है ये सब कि देखो यहाँ पे एक तो लंग इन्फेक्शन नहीं हो रहा, अस्थमा नहीं हो रहा, इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम नहीं हो रही, कोल्ड फीवर नहीं हो रहा, ठीक है, स्टोन फॉर्मेशन नहीं हो रहा, एलर्जी नहीं हो रही, फैट स्टोन नहीं हो रहा, बीमार के चांसेस कम है, आपकी इम्यूनिटी बढ़ रही है। इम्यूनिटी मतलब एबिलिटी जो अपनी होती है again fight disease causing organism जो भी होते हैं उनके खिलाफ जो हम फाइट करते हैं वो होती है हमारी बॉडी की इम्यूनिटी, ठीक है। हमारा टेम्परेचर ऑप्टिमम टेम्परेचर मेंटेन हो रहा है, ठीक है, थकान कम हो रही है, पॉइजनस वेस्ट एक्सक्रीट आउट हो रहा है, तो पानी पीना चाहिए, समझ रहे हो पानी की इंपॉर्टेंस, ठीक है। अब देखो, if we drinking polluted water, अगर हमने गंदा पानी पी लिया तो क्या होगा, वाटर बॉर्न डिजीज़, मतलब जो पानी से फैलने वाली बीमारी है वो हो सकती है, जैसे कोलेरा, डिसेंट्री, ठीक है, वायरल इन्फेक्शन भी हो सकता है, प्रोटोजोन भी हो सकता है, वॉर्म भी हो सकता है, बैक्टीरिया भी हो सकता है, ठीक है। तो वायरल इन्फेक्शन जैसे हेपेटाइटिस हो गया, ठीक है, बैक्टीरियल जैसे टाइफाइड हो गया, जॉन्डिस हो गया, तो ये सब वाटर बॉर्न डिजीज़ है जैसे हेपेटाइटिस हो गया, टाइफाइड, जॉन्डिस, कोलेरा, डिसेंट्री, ये सब पोल्यूटेड वाटर, गंदा पानी पीने से होती है, ठीक है। अगली देखो जो कि राजस्थान में बहुत कॉमन थी एक टाइम पे, ठीक है, जिसका नाम है बी ए एल है या फिर बोल लो N A R U disease, ठीक है। इसको कोई बैक्टीरिया या वायरल नहीं करता, इसको करता है वॉर्म, ठीक है, पैथोजेनिक वॉर्म, मतलब जो हार्मफुल वॉर्म होता है जिसका नाम है ड्रैकुनुक्लस मेडेंसिस, ठीक है। नाम अजीब सा है माना मैंने। इसकी जो फीमेल वॉर्म होती है ये ले करती है एक वाटर में, ठीक है, जिसकी वजह से ये फैलता है, और ये गंदा पानी हम क्या कर लेते हैं, पी लेते हैं, तो जिसकी वजह से हमें ये बीमारी हो जाती थी राजस्थान में पहले, बहुत कॉमन थी ये, ठीक है। पर 2000 के बाद क्या हुआ, सन 2000 जो आया उसमें कोई भी पेशेंट नहीं मिला हमें इसका, ठीक है। तो ये 2000 तक की चली थी, उसके बाद कोई पेशेंट नहीं मिला इसका राजस्थान में। अब देखो, prevention should be taken against water generated disease, ठीक है। Water should be boil, filtrate and cool before use. हमें क्या करना चाहिए, प्रिवेंशन लेनी चाहिए, पानी को देख के पीना चाहिए कि गंदा तो नहीं है, ठीक है। हमें उसे गर्म करना चाहिए, फिल्ट्रेट पानी पीना चाहिए, गर्म करके ठंडा करना चाहिए, ठीक है, फॉर ड्रिंकिंग पर्पस, पीने वाले पानी के लिए कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कपड़े धोने के लिए गर्म पानी करो, ठीक है। Clean water means healthy tomorrow, देखो आपकी बुक लिखती है एक बहुत प्यारी line, clean water means healthy tomorrow, ठीक है। अब देखो ओबेसिटी हम पढ़ने वाले हैं, मोटापा, सब जानते हैं हिंदी में। When maximum fat store in body, मोन्टोबोस, ठीक है, जब मैक्सिमम फैट स्टोर हो जाए बॉडी में, which give bad effect on body, बहुत बैड इफेक्ट देता है वो बॉडी पे। मैं बताता हूँ कि मोटापा क्या क्या करता है, ध्यान से सुनना।
तो देखो मोटापा क्या करता है, सबसे पहले लाइन लिखी है यहाँ पे, it decreases the age of living, ठीक है। तो पतला होना ही बेहतर है क्योंकि मोटा होता है तो भैया जीने की क्षमता ही खत्म हो जाती है, कम हो जाती है उम्र हमारी, ठीक है। बी एम आई मतलब body mass index, body mass ratio with length of body, तो कितना होना चाहिए कितना नहीं होना चाहिए। अगर 25 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर है तो ओबेसिटी जो है आपकी अंडर कंट्रोल है, पर अगर मोर देन 30 किलोग्राम मीटर स्क्वायर है तो ओबेसिटी की कंडीशन है, मतलब मोटापे की कंडीशन है आप में, ठीक है। ये है बी एम आई, तो ध्यान रखना नॉर्मल पीपल का कितना होना चाहिए 25, और अगर 30 से ज़्यादा है तो फिर आपको ओबेसिटी की कंडीशन है, ठीक है। Obesity connect with many disease, obesity मोटापे के साथ आपको बहुत सारी डिजीज़ भी हो सकती है, जैसे heart disease, sugar, sleeping disorder, ठीक है। मेनी रीज़न ऑफ ओबेसिटी, बहुत सारे कारण है मोटा होने के। जैसे आप मेन कारण अगर मैं देखूं तो बहुत ज़्यादा कैलोरी वाला खाना खा रहे हैं, ठीक है। जैसे आप खाना खा रहे हैं, कोई एक्सरसाइज नहीं कर रहे, कोई फिजिकल वर्क नहीं कर रहे, तो आपको ओबेसिटी हो जाती है, ठीक है। अब अपन तो है साइंस वाले, दिन भर काम धंधे करते रहते हैं, तो अपन ज़्यादातर मोटे होते नहीं हैं, ठीक है। तो अपन फिजिकली भी वर्क करते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं, ठीक है। तो अपन ओबेसिटी वाले पर्सन है नहीं, ठीक है। Thyroid is another reason, thyroid भी एक रीज़न है ओबेसिटी का, ठीक है। तो ये ओबेसिटी में आपको लिखना है कुछ नहीं, बॉडी मास इंडेक्स डाल देना और ओबेसिटी के बारे में थोड़ा बता देना अगर आ जाए तो क्वेश्चन। तो ब्लड प्रेशर से तो आता है क्वेश्चन बोर्ड में, तो ध्यान से सुनना। ब्लड प्रेशर क्या है, आपको ये डायग्राम बनाना है। ये आर्टरी बना रखी मैंने, यहाँ पर ब्लड फ्लो कर रखा है और ये ब्लड फ्लो हो रहा है तो ये आर्टरी की ये जो वॉल है ऊपर, इस पर प्रेशर मार रहा है, ठीक है। तो मैंने वही लिखा है, pressure exerted by the blood on the wall of artery, ठीक है। जो ब्लड प्रेशर लगा रहा है आर्टरी की वॉल पे, वही है ब्लड प्रेशर, ठीक है। तो आर्टरी क्या होती है, सबसे पहली बात तो ये आर्टरी वो जो होती है जो टिश्यू को ब्लड सप्लाई करे, ठीक है। यहाँ पे हार्ट है, हार्ट से जो टिश्यू तक ब्लड सप्लाई करे वो होती है आर्टरी। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है ऑल टिश्यू तक जो ब्लड सप्लाई करे वो होती है आर्टरी, ठीक है। आरती नहीं है ये, आर्टरी है। अब देखो यहाँ पे नॉर्मल ब्लड प्रेशर रहता है 120/80, ठीक है। 120 का मतलब है सिस्टोलिक, 80 का मतलब है डायस्टोलिक। सिस्टोलिक का मतलब है अपर वैल्यू ऑफ प्रेशर, जैसे in which heart muscle shrink and pump the blood into artery. यहाँ पे क्या होता है, हार्ट की मसल जो है श्रिंक होती है और पंप कर देती है ब्लड को आर्टरी में, ठीक है। मान लो ये हार्ट है, इसकी मसल जो है श्रिंक होती है, मुरझा जाती है, सिकुड़ा जाती है और ये पंप कर देती है ब्लड कहाँ पे, आर्टरी में। ये आर्टरी मैंने बना दी यहाँ पे, ठीक है। तो उसको बोलेंगे सिस्टोलिक। और डायस्टोलिक क्या होता है, lower value pressure after shrinking when heart muscle in relax position, ठीक है। ये होती है lower value pressure after shrinking, जब हार्ट मसल रिलैक्स पोजीशन में आ जाती है तो उसको हम बोलते हैं डायस्टोलिक। तो सिस्टोलिक अपॉन डायस्टोलिक कितना होना चाहिए, नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए, 120/80, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो नॉर्मल सिस्टोलिक कितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा 90 से 120, और नॉर्मल डायस्टोलिक कितना होना चाहिए 60 से 80। हाँ मतलब इस रेंज में हो सकता है, क्योंकि एग्जैक्ट तो ये आता नहीं है वन ट्वेंटी अपॉन एटी, तो इस रेंज में हो सकता है, पर इससे कम ज़्यादा अगर होगा तो ब्लड प्रेशर कम ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। और ब्लड प्रेशर को मैं मेज़र किससे करता हूँ, स्पेगमोमैनोमीटर से। तो ये बोर्ड में पूछा जाता है, याद करके जाना है इसकी स्पेलिंग भी, ठीक है, एक दो नंबर में आ जाए तो। अब देखो स्टीफेल्स क्या है, सबसे पहले आदमी है जिन्होंने क्या करा था, मेज़र करा था ब्लड प्रेशर हॉर्स में, घोड़े में मेज़र किया था, ठीक है, 1733, बाप रे बहुत पुराना है, ठीक है। 1983 में क्या हुआ था, कैप्लोन ने डिफाइन किया था ब्लड प्रेशर को कि एग्जैक्ट ब्लड प्रेशर है क्या। तो सिर्फ आपको डाटा याद रखना है, आपकी बुक में दे रखा है। अब देखो लो ब्लड प्रेशर क्या होता है, हाई ब्लड प्रेशर क्या होता है। लो ब्लड प्रेशर क्या होता है, जब आर्टरी और अदर ब्लड वेसल एग्जिबिट करती है sign of low flow of blood. मतलब आर्टरी और अदर ब्लड वेसल में क्या होता है, जब ब्लड का फ्लो कम हो जाता है तो लो ब्लड प्रेशर, नाम से पता लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ब्लड जो है कैरी करता है ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट, और जब ब्लड का प्रेशर ही धीरे हो गया, मतलब ब्लड जो है सही से नहीं पहुँच पा रहा, ठीक है। तो जब ब्लड प्रेशर कम हो गया, ब्लड क्या करता था, ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट कैरी करता था, तो ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट पहुंच नहीं रहे, किसके पास नहीं पहुंच रहे, टिश्यू के पास, हमारे मेन मेन ऑर्गन के पास नहीं पहुंच रहे, जैसे हार्ट हो गया, ब्रेन हो गया, किडनी हो गया। और अगर ऑक्सीजन नहीं मिल रही, प्रॉपर न्यूट्रिएंट नहीं मिल रहा है इनको, तो क्या ये प्रॉपर वर्क करेंगे, नहीं करेंगे। और अगर ऐसा लगातार चलता रहा तो हो सकता है ये इंजर्ड हो जाए, ख़राब हो जाए, डैमेज हो जाए, समझ रहे हो आप। तो बीपी कम तो होना ही नहीं चाहिए और ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि देखो हाई ब्लड प्रेशर क्या करता है, सबसे पहले हाई ब्लड प्रेशर की रीज़न देख लो आप कि क्या-क्या रीज़न होते हैं ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ने के। एनजाइटी, चिड़चिड़ापन, गुस्सा, कन्फ्यूज़न, ज़्यादा खाना, और ज़्यादा खाना किस बात का, ऑयल का, घी का, अचार वचार, स्वीट वगैरह, ठीक है। सिगरेट पी रहे हो आप, ये ओ एच का मतलब है अल्कोहल, अल्कोहल ग्रुप होता है, अल्कोहल ज़्यादा ले रहे हो, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, तो ये सब कारण है कि आपका ब्लड प्रेशर क्यों बढ़ रहा है, ठीक है। एनजाइटी, एंगर, कन्फ्यूज़न, ज़्यादा खाना खाना, ठीक है, अल्कोहल पी रहे हो, दारू सिगरेट चल रही है, एक्सरसाइज नहीं हो पा रही, तो इन पेशेंट को क्या करना चाहिए, पोटेशियम कंटेनिंग फूड लेने चाहिए, ठीक है, जैसे फ्रेश फ्रूट, उनमें सब में क्या होता है पोटेशियम। सील और पैक फूड जो इनको अवॉइड करना पड़ेगा, मतलब इनको नहीं खाने हैं सील और पैक फूड, ठीक है। योगा करो प्रॉपर जिसका ब्लड प्रेशर ज़्यादा है, वॉकिंग करो 30 मिनट तक। तो ये सब नेचुरल है जो आपको करना चाहिए कि वॉकिंग कर लो, योगा कर लो, एक्सरसाइज कर लो, फ्रूट्स खा लो, ठीक है, और ये अवॉइड करो पैक्ड आइटम को। तो ये था आपका आज का लेक्चर, जिसमें अपन ने ब्लड प्रेशर देखा, high blood pressure, low blood pressure किससे मेजर करते हैं, स्पेगमोमैनोमीटर से, ठीक है, सिस्टोलिक अपन डायस्टोलिक देखा, फिर अपन ने देखा उससे पहले ओबेसिटी, ठीक, फिर अपन ने वाटर की इंपॉर्टेंस देखी, पोल्यूटेड वाटर से कौन कौन सी डिजीज़ होती है वो सब देखा। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट लेक्चर आएगा पार्ट 3 चैप्टर नंबर 1 का। Thank you.